Hello friends, welcome back to my channel. आज एक डेडिकेटेड वीडियो reverb का ऊपर मैं बना रहा हूँ। मैं वादा कर रहा हूँ कि ये वीडियो आप देखने के बाद reverb का ऊपर कोई भी वीडियो आपको देखने का जरूरत नहीं पड़ेगा, ये मैं वादा करता हूँ। तो वीडियो एंड तक देखते रहिए और अच्छा लगेगा तो जरूर लाइक करना और सब्सक्राइब करके मुझे आशीर्वाद देना। देखिए फ्रेंड्स, reverb एक ऐसा चीज़ होता है, ऐसा इफेक्ट होता है जो कि हमारा गाने को चाहे तो एकदम ख़राब कर देता है, नहीं तो हमारा गाने को एक नया पहचान देता है reverb. देखिए ये कुछ मैं सैंपल रिकॉर्ड किया हूँ और इसमें ये ऊपर कारोकी है और ये मेरा वोकल है, एकदम रॉ वोकल है। मैं आपको थोड़ा सुनाता हूँ। पहले ये कारोकी को म्यूट करके रख देंगे क्योंकि कारोकी में तो हमको कोई इफेक्ट डालने का नहीं है। अभी इसको म्यूट कर देते हैं। और ये देखिए मेरा अपना, मैं अब थोड़ा रैंडमली कुछ रिकॉर्ड किया हूँ, सुनिए ये कैसे आवाज़ साउंड करता है, थोड़ा सुन लीजिए।
ऐसी है हमारी प्यार भरी दास्तां।
तो सुना, इसमें बिल्कुल कुछ भी इफेक्ट नहीं डाला गया है। पहला चीज़ है, ये जो वोकल हमने रिकॉर्ड किए हैं ये है हमारा हमारा बेस वोकल और इसमें बिल्कुल ड्राई सिग्नल है, ठीक है। तो जो भी हम इफेक्ट, मैं हमेशा बोलता हूँ, कोई भी इफेक्ट देंगे हमारा बेस वोकल का ऊपर कुछ भी इफेक्ट नहीं देंगे। तो क्या करेंगे, इसका एक कॉपी करेंगे, फिर उसका ऊपर हमको reverb लगाना है, ठीक है। ध्यान दे के देखिए, वीडियो थोड़ा लंबा होगा, ज़्यादा नहीं, फिर भी ये आप लोग के बहुत मदद होगा। तो पहले क्या करेंगे, ये जो इसको तो हमने म्यूट करके रख दिए हैं, हमारा ऊपर वाला कारोकी है ऊपर वाला और ये हमारा रॉ वोकल है। तो इसको क्या करेंगे, इसको मैं सिलेक्ट करके आइदर एडिट में जाके डुप्लीकेट कर सकते हैं, नहीं तो सिलेक्ट करके कंट्रोल सी कीजिए, फिर यहीं पे क्लिक करके कंट्रोल we कीजिए। देखिए अभी आ गया। तो अभी अभी तीन लाइन हो गया। देखिए पहला ऊपर वाला हमारा कारोकी है, उसको मैं बिल्कुल म्यूट कर दिया हूँ, और ये हो गया हमारा बेस वोकल और इसका हमने कॉपी किया, ठीक है। तो अभी ध्यान दीजिए, हम जो भी इफेक्ट देंगे इसको मैं कलर कर देता हूँ, इसको मैं ग्रीन, ये जो हम इफेक्ट है ना, इसको एक वेव फॉर्मल जाके कलर कर देता हूँ। देखिए जो रेड वाला है ये हमारा बेस वोकल है, इसको हम कुछ छेड़तान नहीं करेंगे। तो हम क्या करेंगे, ये जो हमने कॉपी की है इसका ऊपर हम लोगों ने reverb डालेंगे। तो reverb डालने के लिए क्या करेंगे, हम सिलेक्ट करेंगे इसको, सिलेक्ट करके इफेक्ट में जाएंगे, जाके reverb में जाएंगे, ठीक है। Reverb जाके ये थोड़ा टेक्निकल चीज हमको समझना है। यहीं पे एक इम्पोर्टेंट चीज, पहला इम्पोर्टेंट चीज आप समझिए, ये जो हमने ऊपर वाला जो वोकल है, जो रेड कलर में मैं किया हूँ, ये हमारा बेस वोकल है, वो एकदम ड्राई सिग्नल देता है वो वॉइस। तो हम नेक्स्ट जब इसका ऊपर जो reverb डालेंगे उसमें हम ड्राई सिग्नल नहीं रखेंगे। तो पहला इंपॉर्टेंट चीज़ है, आंख बंद कर उसको वेट कर देंगे।
ठीक है, वेट करने में क्या होगा, मैं बाकी कुछ छेड़तानी नहीं किया हूँ, उसको मैं आपको थोड़ा सुना के देता हूँ। इसको म्यूट करता हूँ।
ऐसी है हमारी प्यार भरी दास्तां,
अगर इसको भी ट्राई कर देंगे ना, देखिए कैसे सुनाई देगा, फिर भी सुनिए,
ऐसी है हमारी प्यार भरी दास्तां।
तो ये सेम टू सेम सुनाई देगा। तो हमें ऑलरेडी यहाँ पे जो ऊपर वाला वोकल हमने बेस वोकल में ऑलरेडी ड्राई वॉइस है, ड्राई सिग्नल है, तो फिर हम सेकंड वाला को आंख बंद कर पहले वेट कर देंगे। ठीक है, ये हो गया पहला, हमारा पहला काम, इंपॉर्टेंट काम। अभी देखिए जो सेकंड हमारा जो सेकंड काम क्या है, यह देखो रूम साइज, रूम साइज को थोड़ा 75 से लेकर थोड़ा ऊपर नीचे हमको करना पड़ेगा। अभी 75 में देखिए, देखेंगे ये कैसे सुनाई दे रहा है, थोड़ा प्रीव्यू देखेंगे।
ऐसी है हमारी प्यार भरी,
देखिए 75 में थोड़ा और ज़्यादा बढ़ाएंगे, देखिए क्या क्या सुनाई दे रहा है।
ऐसी है हमारी प्यार भरी दास्तां,
ठीक है, ये 80 तक, 80, 80 तक जाएगा तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, हम 80 तक इसको रख सकते हैं। देखिए डिपेंड होता है अपना गाया हुआ गाने का ऊपर डिपेंड होता है और आपका आवाज़ जो आपका जो गले का आवाज़ है उसका ऊपर भी डिपेंड होता है। तो ऐसा नहीं है पूरा ऐसे ही ऐसे कॉपी कर देंगे ना, ऐसा नहीं है। ठीक है, तो आप ऐसे थोड़ा आगे पीछे करके 75 से लेकर 75 80 तक आप जाके उसको सेट कीजिए। ठीक है, ये जो प्री डिले है इसका इतना ज़्यादा कुछ इफेक्टिव नहीं है, इसको सेम 12-10 तक रखिए। इसको भी थोड़ा हम सिलेक्ट करके देखेंगे, थोड़ा बढ़ाएंगे तो कैसे सुनाई दे रहा है हम देखेंगे अभी प्रीव्यू में जाके।
ऐसी है हमारी प्यार भरी
थोड़ा गूंजने हुआ आवाज़ दे रहा है, तो इसको भी थोड़ा दस पंद्रह, दस से लेके 15 तक रखिए, 12-15 ये सही रहेगा। जो रिवर वन से है, ये जो रिवर वन से है ना, उसको भी थोड़ा हम ऐसे आगे पीछे वो 70 से लेके 70-80 तक रख के देखेंगे। तो इसको हम भी थोड़ा अभी देखेंगे कैसे प्रीव्यू 72 में है तो कैसे आवाज़ कर रहा है ये सुनेंगे अभी।
ऐसी है हमारी प्यार भरी,
और थोड़ा बढ़ाएंगे तो कैसे सुनाई दे रहा है देखेंगे, थोड़ा 76 तक जाएंगे।
ऐसी है हमारी प्यार भरी
ये 76 रहने दीजिए, कोई प्रॉब्लम नहीं, थोड़ा ऊपर नीचे। डैम्पिंग जो है इसका इम्पोर्टेंट इतना अच्छा नहीं है, तो आपको डैम्पिंग 50 50 से लेके थोड़ा ऊपर नीचे कर सकते हैं, मैं 50 में रखेंगे। ये जो टोन लो है ये थोड़ा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। टोन लो को क्या करेंगे हम, ऐसा जी एक से जीरो से लेके एकदम जीरो से लेके हाई तक लोग रखते हैं। देखिए पहले जीरो में रख के हम सुनेंगे गाना कैसा सुनाई दे रहा है।
ऐसी है हमारी
अभी ये वेट ओनली मैं थोड़ा निकाल देता हूँ ताकि थोड़ा आवाज़ लाउडर होगा, आपको पता चल जाएगा अच्छा से, ठीक है। अभी सुनेंगे,
ऐसी है हमारी प्यार भरी
अभी पूरा हाई में दे के सुनेंगे, बाद में हम वेट ओनली करेंगे। अभी थोड़ा मैं आपको एग्जाम्पल के लिए ये दिखा रहा हूँ कि ताकि अच्छा से सुना है, आपको समझ में आए। अभी देखेंगे
ऐसी है हमारी प्यार भरी दास्तां।
तो क्या हो रहा है, जब हम ये टोन को ज़्यादा हाई कर देते हैं ना, इसमें गूंजते हुआ वॉइस ज़्यादा आ रहा है, तो उसको थोड़ा हम क्या करेंगे, हमेशा आपको एक से लेके चौदह पंद्रह तक आप रख सकते हैं, पंद्रह सोलह तो ठीक रहेगा, कुछ प्रॉब्लम नहीं हो,
ऐसी है हमारी प्यार भरी दा
ठीक है। ये हो गया। अभी फिर क्या करेंगे, जब टोन हाई, टोन हाई को हम टोन लो को तो चौदह तक रखें, तो टोन हाई को हमेशा आप फुल में रख लेना, ठीक है, हमेशा फोन रख लेना, इसमें ये ज़्यादा इफेक्ट नहीं, ये टोन जो लो है ये थोड़ा इंपॉर्टेंट रोल है, ठीक है। और हम क्या करेंगे, वेट गेन को माइनस पॉइंट वन में रखिए हमेशा, और ड्राई गेन को माइनस पॉइंट में रखिए, और स्टेरियो विथ को हमेशा फुल रखिए, ठीक है। और इसको अभी वेट कर देंगे, वेट करके अभी थोड़ा सुन लेंगे कैसे आ रहा जा रहा है।
ऐसी है हमारी प्यार भरी
देखिए, तो अभी इसको हम क्या करेंगे, ओके कर देंगे, ठीक है। चलिए अभी ओके कर देंगे। जब हम ओके कर दिए, इसका अभी आवाज़ ऐसे हो गया। ये हो गया हमारा ऊपर वाला जो हो गया हमारा बेस वोकल था, और ये हो गया हमारा सेकंड वोकल। आप यहाँ पे दो तीन लाइन कितने भी लाइन रखें कोई प्रॉब्लम नहीं है। हमको जब मिक्स करेंगे सब उसी टाइम पे ध्यान देना है, हमारा जो वॉल्यूम माइनस सिक्स से जीरो का अंदर रहना है, उसको क्रॉस नहीं करना है। तो अभी जब हमारा गाना अभी हुआ, अभी देखेंगे अभी कैसे सुनाई दे रहा है, ठीक है। अभी थोड़ा सुनिए कैसे सुना दे रहा है, दोनों वॉइस में सुना रहा हूँ आपको, ठीक है ना।
ऐसी है हमारी प्यार भरी दास्तां, ऐसी है हमारी प्यार भरी दास्तां।
तो अभी क्या हमको इसमें पता चला, हमारा जो बेस वोकल है वो वोकल को कुछ उसका बेस एकदम सही रहा। फिर हम जब reverb ऐड किए, एडिशनल कॉपी करके ऐड किए, तो हमारा मेन वोकल जो बेस वोकल का ऊपर कुछ इफेक्ट नहीं पड़ा, कुछ हमारा कमी नहीं रहा गया, तो हमारा बेस वोकल एकदम सेफ रहा। फिर एडिशनल लेके अभी यहाँ एक इम्पोर्टेंट चीज़ देखिए आप, हम दोनों का जो वॉल्यूम सुनते हैं तो अभी क्या होता है मैं आपको दिखाता हूँ।
ऐसी है हमारी प्यार भरी दास्तां,
तो अभी क्या करेंगे, थोड़ा ज़्यादा हमको reverb लग रहा है तो थोड़ा मड्डी जैसा साउंड लग रहा है। हमको क्या करना, यहाँ पे देखिए जो यहाँ के ये जो reverb का जो हम ये reverb का जो हमने लेयर बनाया है, इसको यहाँ से हम थोड़ा कम ज़्यादा करके इसका साउंड को भी थोड़ा एडजस्ट करेंगे। ये ध्यान दीजिए, ये सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ होता है। ये वॉल्यूम और ये वॉल्यूम, ये जो reverb हमने बनाया इसका वॉल्यूम को भी थोड़ा हमने एडजस्ट करेंगे, सही ढंग से रखेंगे तब साउंड क्वालिटी बहुत ज़बरदस्त आएगा। अभी इसको मैं थोड़ा प्ले करके आपको सुनाता हूँ, देखिए अभी सुनते रहिए और पैरेलली मैं क्या करूँगा उसको एडजस्ट करते रहूँगा। तो सुनिए, माइनस का तरफ खींचेंगे तो कम होता जाएगा, प्लस का तरफ खींचूंगा तो ज़्यादा होता जाएगा। हमको ज़्यादा करने का चांस ज़रूरत नहीं है, थोड़ा माइनस करना है। अभी मैं आपको लाइव दिखाता हूँ, ठीक है।
ऐसी है हमारी प्यार भरी दास्तां, ऐसी है हमारी प्यार भरी दास्तां। कहती है ये खामोशियां।
तो अभी मैं क्या किया, मुझे पाँच डीबी में कम कर दिया इसको, क्योंकि जो गूंजते हुए आवाज़ है ना वहीं पे हमने एडजस्ट कर दिया। इसका वॉल्यूम में कुछ छेड़छाड़ नहीं किया, मेरा बेस वोकल का हम कुछ नहीं किए। ये जो reverb वाला वोकल का वॉल्यूम मैंने अभी पाँच डीबी माइनस कम कर दिया, ठीक है। अभी फिर क्या करेंगे, ये होने के बाद इसको क्या करेंगे, थोड़ा हमारा इक्वलाइजर डाल देंगे, बस गाना अभी बन जाएगा। इक्वलाइजर डालने के लिए क्या करेंगे, यही सिलेक्ट करेंगे reverb वाले को, फिर इफेक्ट में जाएंगे, फिल्टर कर्व, इसको फिल्टर कर्व में, ठीक है। अभी थोड़ा रिव्यू करेंगे, ठीक है। तो अभी क्या करूंगा मैं, अभी क्या करेंगे, यहाँ से हंड्रेड से लेकर टू हंड्रेड, ये टू हंड्रेड हर्ट्ज तक जितना भी हमारा बेस वोकल है उसको हम थोड़ा कम कर देंगे, इसको कट कर देंगे। तो कट करने में अभी सुनिए कैसे सुनाई देगा। देखा अभी क्या हो गया, वो जो बेस का ऊपर जो reverb लगा था वो हट गया है, बिल्कुल स्वीट एंड क्रिस्टल हो गया। तो अभी हम क्या करेंगे, ओके कर देंगे, ठीक है। अभी ओके करने के बाद ये दोनों को एक बार सुनेंगे।
ऐसी है हमारी प्यार भरी दास्तां,
पहले कैसे था जनाब, पहले कैसे जाना था, बिल्कुल
ऐसी है हमारी प्यार भरी दास्तां।
अभी कैसे हो गया, अभी सुनेंगे।
ऐसी है हमारी प्यार भरी दास्तां।
देखा, तो ये से एक प्रोफेशनल वे में हमारा सॉन्ग बन गया। तो फिर क्या करेंगे, इस सबको होने के बाद इसको अनम्यूट कर दो, बाकी सबको कंट्रोल ए कर दो, कंट्रोल करके ट्रैक्स में जाके मिक्स, मिक्स एंड रेंडर कर दो, फिर गाना बिल्कुल बना गया। तो मिलेंगे और एक बेहतरीन वीडियो के साथ। गुड नाइट, टेक केयर, जय हिंद।